हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं पॉजिटिव वर्ब, जिसमें मेक और गेट का यूज हम सीखेंगे। जैसे कई बार हम बोलते हैं कि मैं खाना बनाती हूँ। अब मैंने बोला बनाती हूँ तो आता है कुक, यानी पकाती हूँ कुक। अगर मैंने बोला पकवाती हूँ तो हम सोचेंगे यार पकाना तो कुक होता है, बट पकवाना क्या होता है। मैं नाचती हूँ, डांस होता है नाचना, और मैं नचाती हूँ तो इसमें क्या सोचेंगे यार नचाती हूँ क्या होगा। तो आज यही कंफ्यूजन हम दूर करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। पहले हम सीखेंगे मेक या गेट, दोनों का यूज होता है करवाना या कराया, कोई भी काम किसी से करवाया। जिस भी सेंटेंस में कर्ता यानी कार्य करने वाला और करवाने वाला दोनों ही हो तो हम मेक का यूज करेंगे। ओके, जिस सेंटेंस में कार्य को करने वाला और करवाने वाला दोनों मौजूद हो तो हम मेक का यूज करेंगे। अगर कार्य को करवाने वाला हो लेकिन करने वाला ना हो तो हम गेट का यूज करेंगे। ठीक है, दोनों में डिफर समझ में आया? दोबारा से बताती हूँ आपको। अगर सेंटेंस में कार्य को करने वाला और करवाने वाला दोनों ही मौजूद हों, प्रेजेंट हों, तो हम मेक का यूज करेंगे। अदरवाइज अगर हम कार्य करवाने वाला हो लेकिन कार्य को करने वाला ना हो तो हम गेट का यूज करेंगे। ठीक है, समझ आ गया? अब आगे देखते हैं स्ट्रक्चर क्या होगा। सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब और मेक ऑब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जो मेक है वो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होगी और जो मेक है ये वर्ब की तरह काम करेगी। टेंस के अकॉर्डिंग लगेगी इनकी फॉर्म, जैसे मेक, मेड, मेड। ठीक है, ऐसे ही इन तीनों फॉर्म को हम टेंस के अकॉर्डिंग ही लगाएंगे। ठीक है, अब जैसे गेट है, गेट की भी हम फॉर्म के अनुसार यानी टेंस के अकॉर्डिंग लगाएंगे। गेट, गॉट, गोटन और आईएनजी फॉर्म क्या हो जाएगी, गेटिंग। ओके, ऐसे हम यूज करेंगे। और जो लास्ट में जो मेक के साथ फॉर्म आएगी वो वर्ब की मेन वर्ब आएगी, यानी कि फर्स्ट फॉर्म आएगी। और जो गेट है, गेट के साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। अगर मेक के साथ हम टू लगाते हैं तो वो पैसिव वॉइस में आता है, लेकिन एक्टिव वॉइस में जब हम टेंस के अकॉर्डिंग लगाते हैं तो टू का यूज नहीं होता है। इन छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, यहाँ तक समझ आया कि हमें गेट का लगाना है और मेक का यूज कहाँ करना है, और ये टेंस के अकॉर्डिंग ही करना है। ठीक है, टेंस मैंने अच्छे से आपको कराए हुए हैं तो आप कंफ्यूज तो होंगे नहीं। अब देखते हैं, पहले एग्जाम्पल देखते हैं और फिर इसको बनाने की कोशिश करते हैं। धीरे धीरे से बनाना है क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटिव स्ट्रक्चर है हमारा, इसलिए ध्यान से बनाना ना, धीरे धीरे से बनाना। ओके, जैसे मैंने कहा राजू, तो ये हमारा सब्जेक्ट हो गया राजू। अब हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, अब देखना मैं कौन से टेंस की बात कर रहे हैं, जिसके अंत में क्या आ जाए ता है ती है, तो क्या होता है हमारा प्रेजेंट इंडेफिनेट। तो उसमें हेल्पिंग वर्ब क्या लगती है, कुछ भी नहीं लगती, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हमारा मेक लग जाएगा, यानी कि अगर राजू सिंगुलर नंबर है तो मेक्स आ जाएगा। ठीक है, ये तो आपको आता लगाना, अगर सिंगुलर पर्सन होगा तो एस या ई एस लगेगा, मेक्स। उसके बाद क्या लगेगा हमारा ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है, अपने भाइयों को, तो क्या आ जाएगा हिज ब्रदर्स, हिज ब्रदर्स. उसके बाद क्या आएगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। रुलाना क्या होता है, क्राई। ठीक है, वीप भी होता है, आप वीप भी यूज कर सकते हो, क्राई भी। बन गया सेंटेंस। अगर मैं इसी सेंटेंस में बोलूं राजू अपने भाइयों को नहीं रुलाता है, तो कैसे बनाएंगे, राजू, राजू के साथ डू लगेगा डज लगेगा, क्योंकि सिंपल प्रेजेंट में डू और डज का यूज होता है। तो Raju does makes his brothers cry. ठीक है, अब मेक्स नहीं लगेगा, ये ध्यान रखना है आपको, डू और डज आ जाता है तो मेक लगेगा, ना कि मेक्स। ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। अगर नेगेटिव बनाते हम, राजू अपने भाइयों को नहीं रुलाता है, तो Raju doesn't make his brothers cry. ठीक है, समझ आया। अगर मैंने बोला क्या राजू अपने भाइयों को रुलाता है, तो क्या जाएगा, does Raju make his brothers cry. अपने भाइयों को क्यों रुलाता है, राजू अपने भाइयों को क्यों रुलाता है, तो why does Raju make his brothers cry. ठीक है, ऐसे आपको राजू अपने भाइयों को कब रुलाता है, when does Raju make his brother cry. समझ आ गया। एक सेंटेंस को लेके छह सेंटेंसेस आपने बनाने हैं और प्रैक्टिस करनी है। धीरे धीरे से समझ में आएगा, इसलिए प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा इन सेंटेंसों की करना, तभी ये टॉपिक आपको अच्छे से समझ आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, वह मुझे इस काम के लिए दौड़ाता है। दौड़ना तो होता है रन, और दौड़ाता क्या होता है यही हमें कंफ्यूज करता है। तो कैसे बनाएंगे कि गेट लगाएं या मेक लगाएं। अब वह कार्य करवाने वाला भी है, करने वाला भी है मुझे, ठीक है, दोनों हैं। जब मैंने बोला था कि दोनों हो, करवाने वाला भी और करने वाला भी, तो हम मेक का यूज करेंगे, तो इसको इजीली बना सकते हैं। तो वह सब्जेक्ट हमारा तो ही, ठीक है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब दौड़ाता है, तो इसमें हेल्पिंग वर्ब कोई नहीं लगेगी, ही है तो क्या आ जाएगा हमारा मेक्स, ठीक है, उसके बाद हमारा क्या लगेगा ऑब्जेक्ट। ध्यान रखना है, पहले इसके अकॉर्डिंग बनाना धीरे धीरे, इसलिए मैं आपको इसके अकॉर्डिंग ही सिखा रही हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ही मेक्स, उसके बाद ऑब्जेक्ट क्या है हमारा, मुझे, मी हो गया। उसके बाद क्या है, वर्ब क्या है, दौड़ाना या दौड़ना क्या होता है, रन, किसके लिए, फॉर दिस वर्क। ठीक है, समझ आया कि वह मुझे इस काम के लिए दौड़ाता है, तो he makes me run for this work. वह मुझे इस काम के लिए नहीं दौड़ाता है, तो क्या आ जाएगा, he doesn't make me run for this work. क्या वह मुझे इस काम के लिए दौड़ाता है, does he make me run for this work. वह मुझे इस काम के लिए क्यों दौड़ाता है, why does he make me run for this work. ठीक है, समझ में आया कैसे यूज करते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, मैं उसे पानी पिला रहा हूं। अब जहां रहा रहे आ जाता है, कौन सा टेंस होता है हमारा, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग ही मेक की फॉर्म चेंज हो जाएगी। ठीक है, देखते हैं कैसे। आई आ गया, उसके बाद क्या आएगी, हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब को जो हमारा कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है उसमें क्या होता है, इज होता है, एम होता है, आर होता है। तो आई के साथ क्या लगेगा, I am. अब मेकिंग, ठीक है, मेकिंग, उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट लगेगा। ऑब्जेक्ट क्या है, उसे, तो ही, ही ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है। मैंने एक पहले भी वीडियो में बताया आपको, ही अगर लड़का है तो हमारा आ जाएगा हिज, सी हर, ठीक है, दे देम, ठीक है, ऐसे ऑब्जेक्ट बनते चले जाते हैं। तो क्या है यहाँ उसे, तो हिज, उसके बाद क्या आएगा हमारा, पिला रही हूं, पानी पिला रही हूं, तो पानी पिलाना क्या होता है, ड्रिंक वाटर। समझ आया? एक बार दोबारा देखिए, मैं उसे पानी पिला रही हूं या मैं उसे पानी पिला रहा हूं, तो रहा रहे किस टेंस में आता है हमारा, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में। अब उसके अकॉर्डिंग ही मेक की फॉर्म चेंज होगी और उसके अकॉर्डिंग ही हमारे हेल्पिंग वर्ब का यूज होगा। जैसे मैंने कहा सब्जेक्ट क्या है, मैं, और उसे क्या है, इसमें दोनों है, करवाने वाला भी काम और करने वाला भी। तो मैं आए और हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी हमारी कॉन्टिन्यूअस में, इज एम आर, तो आई के साथ क्या आता है, एम, उसके बाद मेकिंग his drink water. समझ आया? ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं, उसने मुझे रुला दिया। अब रुला दिया, ये कौन सा टेंस है हमारा? पास्ट इंडेफिनिट टेंस। इसमें जो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में यूज होती है जो हेल्पिंग वर्ब, वही इसमें यूज होगी। अब नेगेटिव इंटरोगेटिव आप अच्छे से बना लेंगे। जैसे मैंने कहा उसने मुझे रुला दिया, तो उसने ही, उसके बाद क्या लगेगी? हेल्पिंग वर्ब। अब इसमें हेल्पिंग वर्ब जो पास्ट इंडेफिनिट टेंस होता है उसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है और नेगेटिव में डिड आता है। तो ये नेगेटिव सेंटेंस है नहीं, ये पॉजिटिव सेंटेंस है, तो इसमें सेकंड फॉर्म का यूज होगा। तो मेक की सेकंड फॉर्म क्या होगी? मेड। किसको? मुझे, मी क्राई, ठीक है, या वीप। समझ आया कि जो वर्ब की फॉर्म चेंज होगी वो मेक की होगी, ना कि क्राई की। जो बाद में जो सेकंड फॉर्म लेगा वो हमेशा मेक के साथ फर्स्ट फॉर्म का ही यूज होगा, वो चेंज नहीं होगी। ओके, अब मैंने कहा कि उसने मुझे नहीं रुलाया, तो कैसे बनाओगे? He didn't make me cry. अब जब डिड का यूज होता है तो जो मेड है वो सेकंड फॉर्म है, लेकिन डिड हमेशा फर्स्ट फॉर्म लेता है। क्या उसने मुझे रुलाया, तो did jump करके आगे आ जाएगा। ठीक है, सारे रूल आपको आते हैं, इजीली आप बना सकते हैं। ठीक है, ये तो था हमारा मेक का यूज। सभी जैसे मैं तुम्हें रुला दूंगा, अगर मैंने कहा रुला दूंगा तो कैसे बनाओगे? जिसमें गा गे गी आ जाता है कौन सा टेंस होता है मतलब? जिसमें गा गे गी आ जाता है वो कौन सा टेंस होता है हमारा? विल. उसमें विल लगेगा, फ्यूचर टेंस होता है वो। तो क्या आएगा? उसने या मैं उसे रुला दूंगा, I will make उसे हिम क्राई। ठीक है, समझ आया? जैसा टेंस वैसी हेल्पिंग वर्ब वैसी ही वर्ब लगेगी। ठीक है, ये हमने मेक के यूज पढ़े। अब हम पढ़ेंगे गेट के यूज। ठीक है, अब सीखते हैं हम गेट का यूज। गेट का यूज कहाँ होता है? जब काम करवाने वाला हो लेकिन करने वाला प्रेजेंट ना हो तो हम गेट का यूज करेंगे। स्ट्रक्चर क्या होगा? Subject plus helping verb plus get plus object और वर्ब की थर्ड फॉर्म। गेट के साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी और जो गेट है ये टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होगा, यानी प्रेजेंट है तो फर्स्ट फॉर्म यानी गेट आएगी, पास्ट है तो गोट आ जाएगी और हमारा फ्यूचर है तो भी प्रेजेंट आएगी, यानी कि प्रेजेंट मतलब फर्स्ट फॉर्म आएगी। ठीक है, ऐसे ही चेंज हो जाएगा ये किसके अकॉर्डिंग? टेंस के अकॉर्डिंग। जैसे एग्जाम्पल से सीखते हैं, कल मैंने अपनी बाइक धुलवाई थी, तो मैंने आए आ गया हमारा सब्जेक्ट। अब मैंने धुलवाई लेकिन धोने वाला नहीं है इस सेंटेंस में, तो किससे बनेगा? गेट से। तो आई गेट की सेकंड फॉर्म क्या होगी, क्योंकि हमारा पास्ट टेंस है, I got My bike. अब वॉश होती है धोना और धुलवाना क्या जाएगा, थर्ड फॉर्म क्या जाएगी, वॉश्ड, कब, यस्टरडे। ठीक है, बन गया इजीली। ऐसे ही आपको प्रैक्टिस करनी है। कल मैंने अपनी बाइक नहीं धुलवाई थी तो क्या आएगा, I didn't get my bike washed yesterday. क्या कल मैंने अपनी बाइक धुलवाई थी तो क्या आ जाएगा, did I get my bike washed yesterday. ठीक है, ऐसे ही आप सारे स्ट्रक्चर लेके यूज करेंगे सेंटेंस को। नेक्स्ट देखते हैं, वह उसे पिटवाता है, तो ता है तो कौन सा प्रेजेंट टेंस है, तो क्या आ जाएगा, वह ही है, ही के साथ क्या लगता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस, तो गेट के साथ क्या लग जाएगा, एस, ही गेट्स, उसके बाद उसे हिम, पिटवाना क्या होता है, बीट, और आ जाएगी थर्ड फॉर्म बीटन। ओके, वह मुझे नहीं, वह उसे नहीं पिटवाता है, तो ही क्या आ जाएगा, ही के साथ डजेंट आ जाएगा, he doesn't get him beaten. क्या वह उसे पिटवाता है तो क्या आ जाएगा, does he get him beaten. ठीक है, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, थर्ड फॉर्म पे वो बिल्कुल सभी सेंटेंसों में थर्ड फॉर्म ही आएगी, चेंज होगी तो गेट की फॉर्म चेंज होगी। ठीक है, ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, तुम उसे पिटवा रहे हो, यानी कि हमारा ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस, उसके अकॉर्डिंग ही हमारी गेट की फॉर्म चेंज होगी। तुम, यू, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, यू के साथ क्या आता है, you are, अब हमारी फॉर्म क्या हो जाएगी, गेटिंग, उसे गेटिंग हिम बीटन। ठीक है, समझ आया, तुम उसे पिटवा रहे हो तो क्या आ जाएगा, you are getting him beaten. तुम उसे नहीं पिटवा रहे हो तो क्या आ जाएगा, you are not getting him beaten. क्या तुम उसे पिटवा रहे हो, are you getting him beaten. ऐसे आपको यूज करना है सेंटेंसेस में। नेक्स्ट देखते हैं, वह अपने बाल कटवा रहा है, यानी कि वह क्या है, ही, यानी कि सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट के बाद क्या आएगा, हेल्पिंग वर्ब, रहा है, रही है, तो ही के साथ क्या आएगा, is, he is. उसके बाद क्या आएगा, गेट की गेटिंग आ जाएगी फॉर्म हमारी, गेटिंग। अपने अगर लड़का है तो his hair, जो कट है उसकी थर्ड फॉर्म भी कट होती है और यहाँ आ जाएगा कटिंग। ओके, समझ आ गया। ऐसे ही हमने पॉजिटिव बनाया, नेगेटिव बनाएंगे और इंटेरोगेटिव बनाएंगे और अच्छे से इनकी प्रैक्टिस करेंगे। इस टॉपिक पर जो मेक और गेट है ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना, क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूज कर जाएगा आपको ये, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने की कोशिश करना। वीडियो आपको अच्छी लगी हो और अच्छे से आपको समझ आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए राधे राधे।